Hello students, next हम देखेंगे Example नंबर 2 क्या कह रहा है। ये भी सेम है लास्ट वन की तरह ही, the sum of 3 positive number इस बार आपको 26 दिया है, तो 1 number plus 2 number plus 3 number, इनका सम जो है टोटल है 26, ठीक है। तो सबसे पहले लेट कर लेते हैं 1 number, let first number is x मान लिया मैंने ना। अब आप मुझे बताओ सेकंड नंबर is कितना आएगा, the second number is thrice as larger as the first, first वाले से थ्राइस एज लार्जर है, तो इसका कितना हो गया, थर्ड टाइम हो गया। If the sum of the square, अब थर्ड नंबर कितना होगा ये हम खुद बना सकते हैं। टोटल सम कितना था 26, उसमें से मैं फर्स्ट नंबर को सम और सेकंड नंबर का सम माइनस कर देता हूं, यानी 26 माइनस 3 और ये 4 कितना हो गया, 4x हो गया। बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, तो मैंने क्या किया, इन दोनों का सम करके इनको क्या कर दिया, माइनस कर दिया, तो थर्ड नंबर निकल के आ गया। अब बताओ तीनों नंबर समझ में आ गए आपको। अब इन तीनों नंबर का यूज करेंगे कैसे, if the square of the sum of the squares of these number, इन सब के स्क्वायर, तो हम लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जो इक्वेशन बनाने को कह रहा है ये क्या कह रहा है फंक्शन की, देखना एक second, if the sum of, sum करना है किसका, of the squares of these numbers, in numbers का स्क्वायर्स का सम, वो लीस्ट प्रूफ करना है, तो पहले तो सम कर लो, x का स्क्वायर 3x का स्क्वायर और 26 माइनस 4x का स्क्वायर, ठीक है। इक्वेशन बनाओ अपनी, 3 3 ज़ा 9x square plus, अब यहाँ पर लगा देना है आपको फॉर्मूला, तो 26 का स्क्वायर कितना हो जाता है, 676 होता है I think, है ना, 6 676, 6 6 ज़ा 36, 6 2 ज़ा 12, 15, 2 6 ज़ा 12, 4 5 6 7, 676 है ना, माइनस 52 मल्टीप्लाई 4x, 4 2 ज़ा 8, 4 5 ज़ा 20, 208 प्लस 4 4 ज़ा 16 और एक्स स्क्वायर। ठीक है भाई, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए आगे देखें, अब थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। 9 और 1 कितना हो गया आपके पास, 10, 10 और फिर ये 10, 20 और 26x square, ठीक है, माइनस 208x plus 676। ये मेरे पास क्या आया है, अभी तो fx ही चल रहा है ये, अभी तो क्या है ये fx ही लिखा है मैंने थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके। ओके, अब क्या करें, अब इसके अपन आते हैं डिफरेंशिएट पर, है ना। अपन चाहते तो उसको यहाँ भी छोड़ सकते थे, फिर सॉल्व कर सकते थे, एक ही बात है। इसको ले लेते हैं अपन नेक्स्ट स्लाइड में, वेट अ मिनट।
अब आप इसका differentiate with respect to x है ना, पावर आ गया आएगी 52x 208। अब now f dash x को आप 0 पुट करो, 52x minus 208 equals to 0, 208 upon 52। अब आपको पता है 208 कैसे आया था अपने पास, हटा दिया क्या मैंने, 52 से ही आया था, बिल्कुल आया था। 4 2 ज़ा 8, 4 5 ज़ा 20, तो 52 से काटा तो 4 टाइम आ गया। अब ये जो x equals to 4 है ये मैक्सिमम है या नहीं, ये कैसे पता लगेगा, f का डबल डैश करो, आ जाओ f double dash अगर मैंने पुट किया तो 52 बचेगा ओनली, यहाँ पर x का 1 हो जाएगा, इसका 0 हो जाएगा। अब अगर मैं इस f double dash में 4 रखता हूँ तो भी 52 आएगा मेरे पास, जो कि ग्रेटर देन 0 है। इसका मतलब क्या हुआ, f x is least, f x is least लिखेंगे, मिनिमम भी लिख सकते हैं बट इसने लीस्ट वर्ड यूज किया है। कहाँ गया, the word thrice number as first number is least, ये रहा ना, square of the number is less, तो f x is least at x equals to 4। बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, x equals to 4 पर क्या है, ये लीस्ट है। क्लियर है यहाँ पे? चलिए यहाँ तक भी क्लियर हो गई ये बात मेरे पास कि एफ एक्स जो है लीस्ट आ गया x equals to 4। वो तीनों नंबर्स आप मुझे निकाल कर दे दो, तीनों नंबर क्या क्या नंबर थे देखो, हेंस रिक्वायर्ड नंबर are, पहला तो आपके पास हमने केवल x ही रखा था तो x की जगह कितना आ गया 4। दूसरा 3 इंटू एक्स था तो 3 4 ज़ा 12। अगला क्या था 26 माइनस 4x, यही था ना, 26 माइनस 4x। तो 4 से पहले 4 को मल्टीप्लाई करेंगे, 4 4 ज़ा 16, 26 में से 16 को लेस करेंगे तो कितना बच जाएगा आपके पास 10। अब मुझे बताओ क्या समझ में आया, इनको आप चेक कर सकते हो, इनको ऐड करके देखोगे तो 26 ही आएगा। क्लियर है? So this is complete example number 2।